जब कदम थक जाते हैं तो हौसला साथ देता है। जब कदम थक जाते हैं तो हौसला साथ देता है और जब सब मुँह फेर लेते हैं तो खुदा साथ देता है। जब सब मुँह फेर लेते हैं तो खुदा साथ देता है। गुड इवनिंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार मैं फिर से हाजिर हूँ एक नए वीडियो के साथ और मैं अपने चैनल Hindi ke Rang vipin sir ke sang में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जो हम लोगों ने श्रृंखला चलाई थी UPSSSSC PET 2022, जो सामान्य हिंदी का मॉडल पेपर, उसका सिक्स्थ पेपर लेकर मैं आपके सामने हूँ और हम लोग इसमें से सॉल्व करते हैं, देखते हैं कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाते हैं। टोटल इस पेपर में 25 क्वेश्चंस हैं, उनमें से आप लोगों का स्कोर 20 प्लस होना चाहिए। और कमेंट सभी लोग किया करिए और बताया करिए। अगर कोई भी आपका सजेशन रहता है तो उसको भी आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। और इस वीडियो की पीडीएफ आपको जो है वो TELEGRAM LINK हम शेयर कर देंगे, उस पर मिल जाएगी, तो सभी लोग टेलीग्राम से भी जुड़ जाएँगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि वर्ष 1955 ईस्वी में गठित प्रथम राजभाषा आयोग के अध्यक्ष कौन थे? A option Ghulam Nabi Azad, B C Gopalachari, B go, C Gopalachari और सी ऑप्शन है आपका वी जी खरे, डी जयप्रकाश नारायण। तो एक तो पहले इसका आंसर कर लेते हैं हम लोग। तो पहले का जो राइट आंसर है वो सी है, बीजी खरे। और दूसरा क्वेश्चन ये हो जाता है कि प्रथम जो राजभाषा आयोग है उसकी स्थापना कब की गई? तो ये 1955। दो क्वेश्चन यहां से मिल जाते हैं हम लोगों को कि जो प्रथम राजभाषा आयोग है उसके अध्यक्ष श्री बीजे खरे थे और इसकी स्थापना 1955 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? ए अंग और आहा, वी अ और आ, सी ई और ई, डी उ एंड उ। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो आपका ए ऑप्शन है, अंग और आहा। ये हमारे जो वर्ण हैं वो अयोगवाह वर्ण कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, केला का तत्सम शब्द क्या होगा? ए मेवा, बी कदली, सी कंदल, डी फल। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो आपका होगा कदली। केला का जो तत्सम रूप होता है वो कदली होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। ए कवियत्री, बी कवित्री, सी कवियित्री, डी कवियित्री। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो डी ऑप्शन है, कवयित्री। दोस्तों इसको देख लीजिए और मोस्ट इंपॉर्टेंट में राइट कर लीजिए क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। इनमें से कौन प्रत्यय है? ए वत्सल, वी अंत्य, सी अंत, डी औदार्य। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो अंत जो है वो क्या है आपका? एक प्रत्यय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरिश्चंद्र में प्रयुक्त संधि का नाम क्या है? हरिश्चंद्र शब्द है, इसमें पूछ रहा है कि कौन सी संधि है। ए ऑप्शन स्वर संधि, वी व्यंजन संधि और सी विसर्ग संधि और डी गुण संधि। तो यहाँ पे जो राइट आंसर दोस्तों है वो विसर्ग संधि है। कैसे होगा ये देख लेते हैं। हरि विसर्ग हो गया प्लस चंद्र बराबर हरिश्चंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें विकारी शब्द कौन सा है? ए परंतु, वी लड़का, सी यथा और डी आज। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो क्या है? वो लड़का है। लड़का एक विकारी शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें संयुक्त वाक्य कौन सा है? ए वाणी की मृदुता सबको बस में कर लेती है, वी जिसने चोरी की है वह पकड़ा जाएगा, सी कोई नहीं बता सकता कि प्रलय कब आएगा, डी सुरेश ने पुस्तक खरीदी मैंने उसे पढ़ा। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो डी ऑप्शन है कि सुरेश ने पुस्तक खरीदी और मैंने उसे पढ़ा, यानी यहाँ पे दो वाक्य एक रूप संयुक्त रूप से जुड़े हुए हैं, यही आपका संयुक्त वाक्य है। Next question, question number nine, दिए गए वाक्यांश में अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का चयन कीजिए। कमल से युक्त जलाशय, ऐसा जलाशय जो कमल से युक्त है उसे क्या कहा जाएगा? ए नीरज, वी सरोवर, सी पद्माकर, डी शतदल। तो यहाँ पे जो राइट आंसर है दोस्तों वो पद्माकर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उर्वर का विलोम शब्द कौन सा है? ए अतिवृष्टि, वी ऊसर, सी उत्मरण, डी उत्कृष्ट। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है उर्वर, इसका जो राइट आंसर होगा आपका विलोम शब्द जो होगा वो ऊसर होगा। नेक्स्ट, वायु का पर्यायवाची क्या है? ए अलिनी, वी अनल, सी अनिल, डी अलिंद। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो अनिल होगा। अनिल जो है वो आपका वायु का पर्यायवाची है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें आपको गद्यांश पढ़ना है और गद्यांश पर आधारित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो पढ़ लेते हैं हम लोग गद्यांश कि साहित्य तो एक सात्विक जीवन है, साहित्य तो एक सात्विक जीवन है, उसे कठिन तपस्या और महान यज्ञ समझना चाहिए। जहां व्यक्ति के व्यक्तित्व के कोई स्वतंत्र विषय नहीं है रह जाते, उच्च साहित्य की वह भावभूमि है, वहां अपरिग्रह का साम्राज्य है। फोटो नहीं छापे जाते, वहां वाणी मौन रहती है, गाथा गाने में सुख नहीं मानती। उस उच्च स्तर से जितने क्रियाकलाप होते हैं आत्म प्रेरणा से ही होते हैं, पर आज के दिन हिंदी में आत्म प्रेरणा और आत्मकथा का नाम लेना पाखंड बढ़ाना है। किसका नाम लेना? आत्मकथा का नाम लेना पाखंड है और आत्म प्रेरणा का। हमारे देश में आत्मकथा लिखने की परिपाटी ही नहीं रही। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आप क्वेश्चन देखते हैं हम लोग क्या है क्वेश्चन, फिर आंसर करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि साहित्य को क्या माना गया है? ए कठिन साधना और तपस्या, वी लेखन का महान यज्ञ, सी कठिन तपस्या और महान यज्ञ, डी लेखन तपस्या और कठिन साधना। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है वो सी ऑप्शन है कि कठिन तपस्या और महान यज्ञ। साहित्य को क्या माना गया है? कठिन तपस्या और महान यज्ञ माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च साहित्य की भावभूमि क्या है? ए जहां व्यक्तित्व के कोई स्वतंत्र विषय नहीं रह जाते, वी जहां व्यक्ति स्वतंत्र विषय नहीं चुन सकता, सी जहां लेखक के व्यक्तित्व की स्वतंत्रता नहीं रहती, डी जहां व्यक्ति को लिखने की स्वतंत्रता नहीं रहती। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो ए ऑप्शन ही करेक्ट है, जहां व्यक्तित्व के कोई स्वतंत्र विषय नहीं रह जाते हैं वही उच्च साहित्य की भावभूमि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च स्तर के क्रियाकलाप किससे होते हैं? आत्मावलोकन से, वी आत्मा अनुभव से, सी आत्मकथन से, डी आत्म प्रेरणा से। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो डी ऑप्शन होगा, आत्म प्रेरणा से उच्च स्तर के सभी क्रियाकलाप होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में आत्मकथा लिखने की परिपाटी नहीं रही? ए उत्तर प्रदेश, वी भारतवर्ष में, सी रूस में और डी अमेरिका में। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो भारतवर्ष की बात कर रहा है, संपूर्ण भारतवर्ष की बात कर रहा है कि अब आत्मकथा लिखने की परिपाटी नहीं रही। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी में किस विधा को पाखंड कहा गया है? ए गाथा को, वी आत्मप्रेरित संस्मरण को, सी आत्मकथा को, डी कथा को। तो इसका राइट आंसर जो है वो आत्मकथा है। आत्मकथा को हिंदी में क्या कहा गया है बेटा? पाखंड कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए वाक्यों का उचित क्रम में चयन कीजिए। नंबर एक, जिस प्रकार यह दहकना है उसी प्रकार र उसके स्वभाव का मनुष्य का धर्म अग्नि का धर्म पर्याय होना चाहिए। तो मिला लेते हैं और ऑप्शन दिखाते हैं आपको क्या होगा। जिस प्रकार अग्नि का धर्म, जिस प्रकार अग्नि का धर्म दहकना है, उसी प्रकार उसी प्रकार मनुष्य का धर्म उसके स्वभाव का पर्याय होना चाहिए। यानी क्या है सबसे पहले? वह है, व, फिर आपका य, फिर ल और फिर रा, यानी ए ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट वर्ण का उच्चारण स्थान क्या है? ए कंठ तालव्य, वी तालु, सी मूर्धा, डी दंत। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो सी होगा। ट वर्ण जो है वो मूर्धा से इसका उच्चारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यवस्था से पूर्व कौन सा उपसर्ग लगाएँ कि उसका अर्थ विपरीत हो जाए, अर्थात उसका अर्थ जो है वो उल्टा हो जाए। किससे पहले? वी. व्यवस्था जो है, व्यवस्था से पहले कौन सा उपसर्ग लगाएँ उसका अर्थ जो है विपरीत अर्थात उल्टा हो जाए। परि, वी, आ, सी, उप और डी आ। तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो वी होगा। यहां पर हम आ लगा दें तो ये क्या हो जाएगा? अव्यवस्था, अर्थात इसका अर्थ पलट जाएगा। तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, आ के साथ जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बीस नंबर का, प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई? प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई? ए 1936 अर्थात 1936, बी 1920, सी 1942, डी 1930। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो ए होगा आपका, 1936 ईस्वी में प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, कला प्रकृति का अनुकरण करती है। कला क्या करती है? प्रकृति का अनुकरण करती है। यह कथन किसका है? ए अरस्तु, बी प्लेटो, सी मैथ्यू अर्नल्ड, डी लोंगिनुस। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो अरस्तु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन उन्नीस ईस्वी में पारित राजभाषा अधिनियम से संशोधन कब हुआ? सन उन्नीस ईस्वी, वी सन उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी, सी उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी, डी उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी। इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी है कि जो सन उन्नीस में पारित राजभाषा अधिनियम था उसमें संशोधन कब हुआ? सन उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं खाना नहीं खाऊंगा वरन थोड़ा सा दूध पीऊंगा, यह कैसा वाक्य है? ए सरल वाक्य, बी मिश्र वाक्य और सी संकेत वाक्य, डी संयुक्त वाक्य। तो यहां पर क्या है दोस्तों, देखते हैं कि मैं खाना नहीं खाऊंगा बल्कि या वरन थोड़ा सा दूध पीऊंगा, अर्थात ये आपका संयुक्त वाक्य है, तो डी के साथ हम लोग जाएंगे संयुक्त वाक्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह गलत होने से डरती है, वाक्य में उचित क्रिया विशेषण शब्द आएगा। फिल करिए। ए अचानक, बी धीरे धीरे, सी बहुत, डी तेज। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो बहुत है कि वह गलत होने से बहुत डरती है, यहां पर बहुत होगा, बहुत डरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द चुनिए। गंगा वरु तरण, वी गीतात्मक, सी गंभीर, डी गगन। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो ए है, ए ऑप्शन है इसका राइट आंसर, गंगा वरु तरण होना चाहिए, गंगावतरण। आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.